दोस्तों, हर हर महादेव हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज है सावन का शनिवार। शनिवार के दिन दोस्तों बहुत ही विशेष महत्व बताया गया है। पूजा पाठ करने से मनुष्य के जीवन में किस किस कठिनाइयों का समापन कर सकते हैं। शनिवार के दिन पूजा पाठ करने से शनि देव महाराज प्रसन्न होते हैं। शनि देव महाराज के कुछ नियम होते हैं। जानने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट में हर हर महादेव लिखकर जा। शनिवार के दिन तीन उपाय करने से शनि की प्रकोप आपके ऊपर से चली जाती है। महिला हो या पुरुष, शनिवार के दिन शनि देव को प्रसन्न करने के लिए क्या क्या करना चाहिए? पूजा पाठ को ध्यान पूर्वक करने से शनि देव महाराज प्रसन्न होते हैं। भगवान शनि देव को पूजा में क्या क्या अर्पित करना चाहिए, ऐसा भी कहा जाता है कि गलत पूजा की वजह से शनि महाराज की प्रकोप आपके ऊपर पड़ जाती है। उससे आपके घर में भारी नुकसान होने लग जाता है। आपको कुछ समझ में नहीं आता है कि हो क्या रहा है। शनि प्रकोप के लक्षण जानना है, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें। अब पूजा का क्या क्या विधि है आज इस वीडियो में पूरा बताएंगे। शनि महाराज का पूजा करते समय कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। वह कौन सा तीन नियम है? सावन के पहले शनिवार के दिन शिव चालीसा का पाठ करने से भगवान शिव अति प्रसन्न होते हैं। सावन के पहले शनिवार को शिव चालीसा का पाठ करने से भगवान शिव आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर सकते हैं। यह कार्य करने से शनि देव भी प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन में शांति और सुख समृद्धि का वास होता है। बिगड़ते काम बनने लग जाते हैं। शनि महाराज प्रसन्न होते हैं। इस कार्य से तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं। शनि देव महाराज आपको तरक्की के रास्ते पर चल पड़ते हैं। आपके जीवन में खुशहाली ही खुशहाली होती है। शनि महाराज को हमेशा प्रसन्न करना चाहिए। इस समय सावन का पावन माह चल रहा है। आज सावन का अंतिम शनिवार है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है। शनिदेव को ज्योतिष में पापी और क्रूर ग्रह कहा जाता है। शनि के अशुभ प्रभावों से हर कोई भयभीत रहता है। शनि के अशुभ होने पर व्यक्ति को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। भगवान शिव की आराधना करने से शनि दोषों से मुक्ति मिल जाती है। शिवलिंग पर कुछ चीजें अर्पित करने से शिवजी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आइए जानते हैं शिवलिंग पर किन चीजों को अर्पित करने से शिवजी प्रसन्न होते हैं।
एक, सावन के शनिवार को सूर्यास्त के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जलाए जो किसी मंदिर में स्थित हो। मान्यता है कि ऐसा करने से आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। दो, शनिवार के पहले शनिवार को शनिदेव को तेल अर्पित करने के बाद नीला पुष्प अर्पित करें। इसके बाद शनि चालीसा का पाठ करें। ध्यान रहे कि पूजा करते समय शनिदेव की मूर्ति की तरफ न देखें। तीन, शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष की सात बार परिक्रमा करें। इस दिन किसी जरूरतमंद या गरीब की मदद करें। कहते हैं कि ऐसा करने से शनिदेव की कृपा से दरिद्रता दूर होती है।